नमस्ते दोस्तों, please sit down में आपका स्वागत है। जब आप किसी परीक्षा हॉल में होते हैं और आपके सामने प्रश्न पत्र आता है, तब आप अपने प्रश्न पत्र पर देखते हैं कि प्रश्न में है कि डिफाइन कीजिए, परिभाषा दीजिए, या एक्सप्लेन कीजिए, या व्याख्या कीजिए, या फिर ऐसे ही discuss कीजिए, कंपेयर कीजिए। अलग-अलग शब्दावलियां आपको प्रश्न पत्र पर दिखाई देती हैं और विद्यार्थियों ने बार-बार मुझसे ये पूछा है कि सर इनको डिफरेंशिएट कैसे करें, कैसे पता लगे कि इस वाले प्रश्न पत्र में जो मुझसे मांग की गई है वो क्या है, और जाहिर है कि इससे हमारे उत्तर लेखन पर प्रभाव पड़ता है। मैं केवल कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस की बात नहीं कर रहा हूँ, ये आपको पोस्ट ग्रेजुएट के एग्जामिनेशन में दिखाई देगा, ये आपको ग्रेजुएशन एग्जामिनेशन में दिखाई देगा, इनफैक्ट ये आपको स्कूल एग्जामिनेशन में भी दिखाई देगा, लेकिन स्कूल एग्जामिनेशन में फिर भी बात नियंत्रण में रहती है। तो हमने सोचा क्यों ना इस बात को थोड़ा ढंग से समझाया जाए विद्यार्थियों से कि ये जो क्वेश्चन डायरेक्टिव्स होते हैं, जिन्हें हम प्रश्न निर्देश कहते हैं, ये क्या हैं और इनसे कैसे पार पाई जाए, कैसे तय किया जाए कि जब एक प्रश्नकर्ता, जब एग्जामिनर कह रहा है कि इस बात का विश्लेषण कीजिए, analyse कीजिए, तो वह critically examine करने से कैसे अलग है या discuss करने से कैसे अलग है। तो आज के इस वीडियो में हम विद्यार्थियों के लिहाज से यह समझाने की कोशिश करेंगे कि अलग-अलग प्रश्न निर्देश, क्वेश्चन डायरेक्टिव्स क्या होते हैं। भाषा कभी-कभी इसमें बाइलिंगुअल स्वाभाविक तौर पर होगी क्योंकि ये दोनों पर लागू होने वाली चीज है, लेकिन इसके मूल सिद्धांत को समझने के लिए आपको इस जिस तरीके से इसे समझना है वह यह है कि कोई भी परीक्षा, कोई भी मूल्यांकन दरअसल परीक्षक से संवाद है। यह वह मूल बिंदु है जिसे आपको समझना है। जब आप, चूंकि हमारी शिक्षा पद्धति ऐसी रही है कि आपने लगातार परीक्षाएं दी हैं, इतनी परीक्षाएं दी हैं कि अब आपको लगता है कि परीक्षा ही शिक्षा का उद्देश्य है। इस वजह से आप अक्सर परीक्षाओं के वास्तविक मर्म तक पहुंचने की बजाय उनसे डरते हैं, और जब आप उनसे डरते हैं तो आप उनसे लड़ते हैं। लड़ना परीक्षाओं से पाके पार जाने का, परीक्षाओं से हासिल करने का सही तरीका नहीं है, संवाद उसका तरीका है। तो पहला बिंदु क्या हुआ, हमें यह समझना है कि प्रश्न पत्र या परीक्षा दरअसल परीक्षक से संवाद है। अगर परीक्षक से संवाद है तो परीक्षक आपको पटकनी देने की कोशिश नहीं कर रहा है, वो आप पर कोई दाव नहीं लगा रहा है कि उसने आपसे कुछ लुक छुप कर कुछ पूछ लिया, छिप छिपा कर कुछ पूछ लिया और आपकी समझ में नहीं आया इसलिए उसको अंक काटने का मौका मिल गया। ये शायद परीक्षा को देखने का सही तरीका नहीं है। परीक्षक तो बाकायदा प्रश्न देकर आपसे संवाद हासिल करना चाहता है। आप उस प्रश्न से डरने की बजाय क्यों ना परीक्षक के संवाद को समझें।
और जब आप संवाद को समझेंगे तो उसमें छिपे हुए निर्देशों को भी आप समझ पाएंगे। मसलन पहली चीज से शुरू करते हैं। सबसे साधारण प्रश्न जब होता है, दो नंबर का, एक नंबर का, तीन नंबर का प्रश्न, वह होता है परिभाषित करना, डिफाइन। जब भी आप प्रश्न पत्र में डिफाइन देखते हैं तब आप क्या मांग कर रहा है प्रश्न, प्रश्न कर, करता, परीक्षक की क्या मांग है, ये आपकी समझ में बहुत आसानी से आना चाहिए, क्योंकि ये सबसे सरल चीज होती है। वह आपको आपसे एक कथन की मांग कर रहा है। जब भी डेफिनेशन मांगी जा रही है, डिफाइन किया जा रहा है, परिभाषित करने को किया जा रहा है, तो आपसे एक कथन की मांग है। इस कथन में क्या गुण होने चाहिए? इस कथन में वे सारे गुण होने चाहिए जो परिभाषा में होते हैं। और परिभाषा का गुण क्या है? परिभाषा एक ऐसा कथन होता है जो जिस चीज को परिभाषित किया जाना है उसे और केवल उसे वर्णित करे। तो यह है डिफाइन। इसलिए डेफिनेशन जब भी आएगा तब स्वाभाविक है कि आप एक बहुत छोटा सा इसका एक स्टेटमेंट लिखेंगे, यदि संभव होगा तो उसमें एक छोटा सा उदाहरण दे देंगे और बात खत्म हो जाएगी। इसलिए डेफिनेशन रिलेटिवली आसान रहता है, स्कूल के विद्यार्थियों को ज़्यादा परेशान करता है, बाकी हायर एजुकेशन और कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में उतना मुश्किल नहीं देता। लेकिन इसके बाद के जो निर्देश हैं उन पर भी थोड़ी चर्चा करनी चाहिए। मसलन आपसे कहा जाएगा analyse कीजिए, यानी कि विश्लेषण कीजिए। आपसे कहा जाएगा एक्सप्लेन कीजिए, मसलन व्याख्या कीजिए। या आपसे कहा जाएगा discuss कीजिए, विवेचन कीजिए। या आपसे कहा जाएगा प्रकाश डालिए, थ्रो लाइट ऑन दिस। या फिर आपसे कहा जाएगा examine कीजिए या क्रिटिकली examine कीजिए, ऐसे ही क्रिटिकली analyse कीजिए, आलोचनात्मक विश्लेषण कीजिए। ये जो अलग-अलग निर्देश हैं, इन निर्देशों में को पहले तो आपको एक मानने की गलती से बाहर आना है। ये सही है कि एक ही चीज के विषय में आपको कहा जा सकता है कि इसका विश्लेषण कीजिए या इसका आलोचनात्मक विश्लेषण, analyse इट और क्रिटिकली analyse इट। इसका मतलब ये नहीं है कि ये दोनों में उत्तर एक ही आएगा। ये सही है कि स्वाभाविक है कि परीक्षक जो आपसे मांग कर रहा है, आपसे जो संवाद कर रहा है, वह यह है कि इसके इस चीज़ को लेकर जो भी मसलन मान लीजिए आपसे कहा गया डेमोक्रेसी, या आपसे कहा गया हाल में घटित किसी घटना को आ, को analyse कीजिए या क्रिटिकली analyse कीजिए। मान लीजिए चुनावों पर चर्चा आ गई कि बताइए इस चुनाव को analyse कीजिए, फिर दूसरा कहा गया चुनाव को क्रिटिकली analyse कीजिए, तो क्या डेफिनेशन, क्या डिफरेंस होंगे। सबसे पहले analyse को ही समझ लेते हैं। जब हम कहते हैं कि analyse कीजिए, एनालिसिस कीजिए, तब हमारा मतलब होता है कि दिए गए विषय को अलग-अलग बिंदुओं में तोड़िए। You have to break it into different uh, uh, components and then you have to analyze or ex- examine कि how these part work together and contribute to the whole.
This requires detailed examination of the all the elements and their relationships. यानी कि जब भी आपको कोई उदाहरण दिया गया या आपको कोई सवाल दिया गया, इस सवाल में कहा गया कि इसका विश्लेषण कीजिए, तो आपको उसके अलग-अलग घटकों को पहचानना है, व्यक्त करना है और उन घटकों के आपसी संबंधों के बारे में बताना है। यही इसका मूल तरीका होगा। तो कैसे इसका, इसकी अप्रोच क्या रहने वाली है? सबसे पहले आप ब्रीफली इंट्रोड्यूस करेंगे, फिर बॉडी देंगे और फिर रिलेशनशिप बताएंगे। रिलेशनशिप बताना एनालिसिस की मुख्य मुख्य बिंदु है। ध्यान रखिएगा, मान लीजिए आपसे कहा गया लोकतंत्र का विश्लेषण कीजिए, तो आप लोकतंत्र में उसकी संरचना, उसकी कार्यपालिका, उसकी न्यायपालिका, इन सब कंपोनेंट्स को बताएंगे। लेकिन जब आप analyse का जो मुख्य मर्म है वह है इनके बीच के आपसी संबंध को बताना। कई बार आप उनके अलग-अलग कंपोनेंट्स को बताकर छोड़ देंगे और यह एक गड़बड़ बात हो जाएगी, क्योंकि जो मुख्य मांग थी वह इनके बीच का आपसी संबंध स्थापित करना था, जो कि एनालिसिस की मुख्य विशेषता होती है। तो ये हुआ एनालिसिस। एनालिसिस में जब आप अलग-अलग, मतलब मान लीजिए इतिहास का कोई सवाल है, आपसे कहा गया कि फ्रांस की क्रांति को के कारणों का विश्लेषण कीजिए, तो दो चीजें हैं। पहली बात, आपको उसके तमाम घटक, तमाम संभावित कारण पता होने चाहिए। कहाँ पॉलिटिकल डिस्कंटेंट था, कहाँ इकोनॉमिक हार्डशिप चल रही थी, कहाँ सोशल इनइक्वालिटी काम कर रही थी, ये सब अंततः कारण बनते हैं फ्रेम, जो फ्रांस की क्रांति है उसका। लेकिन बाद में आपको इनके आपसी रिलेशनशिप बताने पड़ेंगे, कैसे it results in the French Revolution. ये जब हम बात कर रहे हैं विश्लेषण की, analyse की, तब है। अगला आता है एक्सप्लेन, व्याख्या कीजिए। इसका क्या मतलब होता है? जब हम व्याख्या की बात करते हैं तो इसका मतलब है टू एक्सप्लेन का मूल संदर्भ है टू मेक समथिंग क्लियर और understandable. This involves providing a detailed description and maybe the reasoning why something is the way it is. यानी कि जब आप किसी की व्याख्या करने के लिए आपसे कहा जाएगा तब मूलतः आपका मतलब यह है कि चीज क्या है ये तो मोटा-मोटी सबको पता है, आपको इसकी व्याख्या करके, एक्सप्लेन करके इसे स्पष्टता से सामने रखना है। ये नॉर्मली किसी फिनोमिना को लेकर, किसी प्रोसेस को लेकर किया जाता है। मान लीजिए आपसे कहा जाए explain the process of photo photosynthesis. अब फोटोसिंथेसिस एक चीज है, उसके उस उसके बारे में सामान्यतः जानकारी है, लेकिन आपको इसके इसे एक्सप्लेन करना है। तो क्या हुआ इसमें पूरी अप्रोच क्या हुई? शुरुआत में आप इंट्रोडक्शन देंगे, फिर आप बॉडी देंगे, देन आप उसके बारे में थोड़ा सा विश्लेषण करेंगे, लेकिन अंततः आपको एक्सप्लेन करने में क्या करना है, रीजनिंग में जाना है, कॉजेज में जाना है, क्यों होता है तब करना है। फाइनली आपको एक कंक्लूजन भी देना पड़ता है, जिसका मतलब है कि आप समराइज करते हैं। तो यह मूलतः एक्सप्लेनेशन हुआ। तो जब अगर हमने फोटोसिंथेसिस की बात की तो आप बताएंगे कि photosynthesis is the process in which the green plants use sunlight to synthesize food from the carbon dioxide and water. अब इस प्रोसेस को आप और आगे बताएंगे, इस प्रोसेस में कैसे क्लोरोफिल शामिल होता है, कैसे लाइट एब्जॉर्प्शन होता है, कैसे कन्वर्जन होता है लाइट एनर्जी का, जो कि फोटो एनर्जी है, into chemical energy and then obviously it is being consumed by the plant. तो ये जो, ये जो आपसी रिलेशनशिप को आप स्पष्ट कर रहे हैं, पता है बेसिक मोटा मोटी पता है, लेकिन आप उसको स्पष्ट कर रहे हैं, that's why it is primarily जो हम कह रहे हैं कि ये एक्सप्लेन है। इसी से दोनों और चीजें आ जाती हैं, क्रिटिकली एक्सप्लेन और क्रिटिकली analyse, जिसका मूल मतलब होता है कि जब आप क्रिटिकली examine करने को या क्रिटिकली analyse करने को कहते हैं तब उस समय आप उसके दोनों पक्ष पहले बताते हैं। कोई चीज़ ऐसी होगी जिसमें कहा जाएगा क्रिटिकली analyse कीजिए, तो उसके pros and cons, merits and demerits, advantages and disadvantages, जो भी लागू हो वह चीज़ आपको दिखानी होती है, और फिर उसके आधार पर आपको कोई या तो निष्कर्ष देना होता है या उसकी जो भी व्याख्या आप करना चाहते हैं वह करनी होती है। ये क्रिटिकली analyse में होता है। आप क्रिटिकली analyse में मान लीजिए आपसे कहा जाए critically analyse the effectiveness of United Nation in maintaining global peace, आप इसके पक्ष में भी बहुत सारी चीज़ें, विपक्ष में भी दोनों बहुत सारी चीज़ें, तो आप उनको दोनों को दिखाएंगे। इससे हम थोड़ा सा और आगे की तरफ चलते। देखिए हम पूरे वीडियो में कर क्या रहे हैं, हम वीडियो में कर रहे हैं बेसिक सा काम जो एक टीचर को करना चाहिए। एज अ टीचर हम लोग जानते हैं कि जब हम परीक्षा में प्रश्न पत्र बनाने बैठते हैं तब हम दरअसल अपने परीक्षार्थी की गलती ढूंढने के लिए नहीं बैठे हुए हैं, यह हमारा काम नहीं है। उसका मूल्यांकन करना हमारा काम है, सही है। तो प्रश्न पत्र के माध्यम से हम दरअसल साफ-साफ बता रहे हैं कि हम क्या चाहते हैं, और ये एक तरह का संवाद है। मैं आपसे प्रश्न पत्र की भाषा से प्रेम करने की मांग कर रहा हूं। प्रश्न पत्र की भाषा आपको पीटने की भाषा नहीं है, आपको डराने की भाषा नहीं है, आपसे लड़ने की भाषा नहीं है, वो संवाद की भाषा है। अगले बिंदु की तरफ चलते हैं। कई बार examine या क्रिटिकली examine भी आता है। जब examine या क्रिटिकली examine आता है तब हम क्या करने की कोशिश करते हैं, अपेक्षा परीक्षक की यह है कि आप वैलिडिटी ऑफ द स्टेटमेंट देखेंगे। यूजुअली आप पाएंगे कि जब भी आपसे कहा जाएगा examine तो आपको एक स्टेटमेंट दी जाएगी या आपको एक, एक घटना के विषय में बताया जाएगा और कहा जाएगा examine it और क्रिटिकली examine इट। जब आप कहते हैं examine इट तो उसके तमाम पक्षों के विषय में आप बताएंगे। नॉर्मली अप्रोच क्या होगी कि आप उसमें उसे इन्वेस्टिगेट करेंगे, आप उसको थॉरोली देखेंगे कि इस, इसमें क्या सही है क्या गलत है।
आप उसकी उसका, उस कथन को सत्य नहीं मानेंगे, यहाँ तक कि आप उसकी एजम्पशन को भी चैलेंज कर सकते हैं, लेकिन आपके पास एविडेंसेस होने चाहिए। आपके पास एकदम एविडेंसेस होने चाहिए। हिंदी साहित्य में इस तरह के प्रश्न बहुत बार आते हैं। मान लीजिए आपसे कहा जाए कि राम की शक्ति पूजा में राम एक केंद्रीय किंतु भ्रमित व्यक्ति है। अब एक स्टेटमेंट है, राम की शक्ति पूजा एक कविता है जिसमें साफ-साफ इस तरह की कुछ बातें दिखाई देंगी, लेकिन आप इस बात से सहमत हो जरूरी नहीं है। आप उसकी प्रिजम्पशन पर, आप इसकी पूर्व धारणा पर भी सवाल उठा सकते हैं, बशर्ते आप उस कविता से और उस कविता के बारे में कहे गए अन्य विद्वानों के मत से इस बात को स्थापित कर सके कि वहां राम भ्रम में दिखते हैं, लेकिन वो भ्रमित व्यक्ति नहीं है। वहां के उन कथनों से जहां दिख, वहां वो भ्रम भी दिखाई देते हैं, उनका मानवता के प्रति प्रेम ही प्रकट होता है, और समथिंग एल्स जो आप उसमें कहना चाहें। लेकिन क्रिटिकली एग्जामिन में आपको उसके मूल धारणाओं पर सवाल उठाना होता है और अपनी बात को कहना होता है। ध्यान रखिएगा, नॉर्मली क्रिटिकली एग्जामिन एक बड़ा उत्तर होगा, दस अंक का, बीस अंक का, पच्चीस अंक का, डिपेंड करता है कि तो ओवरऑल मार्क्स कितने, क्योंकि इसमें काफी लिखना पड़ेगा। इसमें जो सबसे ज्यादा लिखने वाला हिस्सा होता है वह निर्देश होता है विवेचन, discuss. Whenever you ask to discuss a thing, जब आपसे कहा जाएगा कि इस इस अमुक चीज का विवेचन कीजिए, then you have to talk about the subject in detail, considering different aspects of viewpoint. This involves exploring various sides of the issue or topic. What does it mean? इसका मतलब है कि आप उसको शुरुआत करेंगे, you'll give an introduction, then you'll have a longer body which will have different viewpoints. X said so and so about it, Y said so and so about it, my opinion is so and so about it, and you'll be giving evidences, you'll be giving examples, you'll be giving, you'll be quoting a lot of people. इसके बेसिस पे you'll have a dis huge approach, and that's why it is discussion. You are giving discuss, right? This is basically, इसी को हमने हिंदी में विवेचन कहा है। विवेचन आमतौर पर उत्तर का सबसे लंबा उत्तर जो होता है वह विवेचन में आता है। आप समझ पा रहे हैं, एक शिक्षक के तौर पर मैं दरअसल आपसे जो निर्देश होते हैं उनके बारे में चर्चा कर रहा हूं। इसके अलावा कुछ बिंदु हैं जिन पर हम अलग से बात नहीं करेंगे, लेकिन हाँ, प्रश्न पत्र में परीक्षक संवाद करते समय उन चीजों का इस्तेमाल भी करता है। मसलन वो कह सकता है कंपेयर कीजिए, तुलना कीजिए, वह कह सकता है जस्टिफाई कीजिए, या जैसे मैंने पहले बताया था प्रकाश डालिए, या throw light on a certain thing, illustrate कीजिए, आउटलाइन कीजिए, या फिर कह सकते हैं कि एग्जाम्पल्स दीजिए। क्या मतलब है इनका? कंपेयर का मतलब स्वाभाविक है कि तुलना कीजिए, इस चीज को उस चीज के साथ तुलना कीजिए, दी गई दो चीजों के बीच तुलना, या एक चीज को अतीत या वर्तमान के साथ तुलना किया जा सकता है। इस इन चुनावों का पिछले चुनावों की तुलना में तो बताइए कि व्याख्या कीजिए, जस्टिफाई कीजिए। स्टेटमेंट दी गई, आपको बताना है कि इस स्टेटमेंट के पक्ष में आपके पास क्या तर्क है। Throw light, there is a larger thing but you have to throw light on a certain section.
आपको प्रश्न पत्र में कहा गया इस पर प्रकाश डालिए, तो जिस चीज पर प्रकाश डालने को कहा गया है, यहां बड़ी गलती होती है बहुत बार एग्जाम एग्जामिनीज से। विद्यार्थी जो हैं वे मंशा नहीं समझ पाते प्रश्नकर्ता की। अब जो आपका परीक्षक है उसकी मंशा समझने की बताए बजाय जो आपको आता है, बल्कि उसमें भी कई बार वह हिस्सा जो परीक्षा परीक्षक के हिसाब से ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है उस पर आप ज़्यादा एम्फेसिस दे देते हैं और उस चीज़ को छोड़ देते हैं जो परीक्षक चाहता था कि जिस पे ज़्यादा एम्फेसिस दिया जाए, बलाघात दिया जाए। थ्रो लाइट में आपको सबसे ज़्यादा समझना है फोकस कहाँ रखना है। लाइट है ना, प्रकाश है, तो प्रकाश का फोकस कहाँ होगा, इसका आपको ध्यान रखना पड़ता है। इसी तरीके से कई बार कहा जाता है रूपरेखा प्रस्तुत कीजिए, आउटलाइन दीजिए। इसका जो कि रिलेटिवली आसान है कि आपको केवल उसको विस्तार से बता बता देना है इसके ये ये कंपोनेंट है और इसमें ये आउटलाइन है, इसमें आपको क्रिटिकली examine करने की जरूरत आउटलाइन में नहीं पड़ती है। ऐसे कुछ हिस्से हैं जैसे उदाहरण दीजिए, रिलेटिवली आसान है। आप जब आपसे कहा जाए उदाहरण दीजिए और आप उदाहरण ना दें तो गड़बड़ है। आप केवल प्रश्न परिभाषा दे के छोड़ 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 दें या अकारण एक्सप्लेन करने लगे और उदाहरणों से परहेज करें, वो गड़बड़ है। कुल मिलाकर अंत में मैं सिर्फ इतना कह रहा हूं कि जब हम निर्देशों को देखते हैं, जो परीक्षा के प्रश्न पत्र के निर्देश होते हैं, मुझे व्यक्तिगत तौर पर यह ठीक वैसे ही लगता है जैसे मैं इंटरव्यू में बातचीत करता हूं, मैं संवाद करना चाहता हूं। इसलिए ऐसा नहीं है कि आ, मेरी मंशा किसी कैंडिडेट का आ, को को नीचा दिखाने की होगी। मैं अपने प्रश्न में ही ये संकेत दूंगा कि मैं किस तरफ का उत्तर चाहता हूं, और अगर वह जो कैंडिडेट है वो केवल इस बात को समझ लेता है, उसकी लिसनिंग इतनी स्ट्रांग है कि वह उसकी मंशा तक पहुंच जाता है, तो इसका मतलब आधा काम तो हो गया। बिल्कुल यही रिटन एग्जामिनेशन भी होता है। अगर आपने प्रश्न पत्र को ठीक से समझ लिया है और मंशा पकड़ ली है एग्जामिनर की, तो half the problem is solved. It is also solved in the sense that the moment you understood that what is expected out of you, you will also know whether you have the answer or not. अगर आपने अच्छे से उस मंशा को समझ लिया तो तुरंत ही आपको पता है कि आपके पास इसका उत्तर है या नहीं है। अगर प्रश्न पत्र आपको अनुमति देता है कि इस प्रश्न को छोड़ दीजिए क्योंकि आपके पास विकल्प में दूसरे प्रश्न हैं और आपको पता है इस प्रश्न का उत्तर नहीं पता, तो फिर आप अनावश्यक कोशिश नहीं करेंगे, इससे अपना समय भी बचाएंगे, अपने अंक भी बचाएंगे और आपका मूल्यांकन भी बेहतर होगा। आई होप कि आंसर राइटिंग के इस पहले step, how to understand questions and question directives, इस वीडियो से आपको इसमें मदद मिली होगी। कमेंट में बताइएगा कि आप एग्जैक्टली इसके अलावा इवैल्यूएशन, मूल्यांकन से संबंधित या शिक्षा की अन्य पद्धतियों से संबंधित कोई सवाल जानना चाहते हैं तो हम लोग भविष्य में उसके बारे में वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे।